दोस्तो जब भी कभी हमें लैप्टॉप लेना होता है तो नॉर्मल हम इस तरीकी के वीडियो ज़रूर देखते हैं कि बेस्ट लैप्टॉप अंडर 40,000, 30,000, 25,000 जो भी हमारी रेंज होती है उसके साब से हम जो है वीडियो ज़रूर देखते हैं लेकिन कई बार यह ऐसा होता है कि वो वीडियो देखने के बाद भी हमारे जो डाउट्स हैं वो clear नहीं होते हैं क्योंकि वो 4-5 जो लैप्टॉप बताए जाते हैं उस वीडियो के अंदर हमें थोड़ा सा डाउट यह रहता है कि हमारे लिए कौन सा लैप्टॉप जो है वो best करते हैं तो उसको मैंने अलग कर दिया है दूसरी मैंने कैटिगरी बनाए है कि जो business जो professionals होते हैं इनको presentations देनी होती है शे मार्केट का काम होता है या फिर कुछ ऐसी activities होती है कि काफी sensitive उसके अंदर हो जाता है कि business is like data important है काफी उनका और काफी हद तक जो safe और सेक्योर होना और वहाँ पर laptop जो है एकदम अलग configuration का होता है तो इन categories को ध्यान में रखे मैंने ये series जो है बनाई है अपकर जो वीडियो में बना रहा हूँ इसके अलावा मैंने best laptop अने 25,000, 20,000, 30,000 मैंने अलग-अलग videos बना रखे हैं उनके link मैं आपको description में दे दूँगा या फिर उप एक laptop की specification screen पर दिखा दता हूँ ताकि मैं बोलता भी रहा हूँ तो आप साथ में उसको read भी कर सके और आपके लिए काफी easy रहे तो दोस्तो पहले अगर laptop की बात करना हूँ तो वो है Lenovo का IdeaPad 330 और ये Intel की Core i5 processor की 8th generation की ओपर चलता है काफी अच्छी speed इसकंदर आपको मिलने वाली है साथ ही आपको 8GB के RAM का support इसकंदर आपको देखने को मिल जाएगा जिसको आप 12GB, 16GB आप 32GB तक बढ़ा सकते हैं तो काफी अच्छी upgrade आपको देखने को मिलती है latest आपको processor देखने को मिलता है 8th generation का 1TB की आपको hard drive इसकंदर देखने को मिल जाएगी तो काफी अच् अगर वेट की बात करूँ तो तकरीबन 2kg का इसका वेट होने वाला है और 5.5 घंटे का आपको battery backup इसकंदर देखने को मिल जाता है 1 year का आपको इसकंदर आपको warranty मिलने वाली है और Lenovo की warranty के अदर क्या है कि आपके घर पे आके भी service आपको मिल जाती है साथी service center पे आपको मि ब्रैंड काफी अच्छा है तो after warranty भी मतले एक साल पूरा होने के बाद भी आपको parts easily available हो जाते हैं साथ ही laptop में आपको लगबग सभी ports देखने हो मिल जाएंगे जैसे आपको DVD writer भी आपको देखने हो मिलता है जो read write दोनों करेगा USB C का support आपको देखने हो मिल जाएगा USB 3.0 क का support भी आपको देखने हो मिल जाएगा card reader भी आपको देखने हो मिल जाएगा 4-in-1 का बाकी LAN, Wi-Fi, Bluetooth, webcam वगरा तो आपको मिलने ही वाला है दोस्तों ये laptop जो है आपको 39,300 रुपीज का मिल जाएगा link में नीचे description में देता हूँ आप जाके पूरी detail उसकी देख सकते हैं अगर आप stock market का का काम करते हैं तो definitely वहाँ पर भी आपको lag देखने को नहीं मिलेगा तो काफी अच्छा brand है safe आपको ये laptop देखने को मिलेगा अच्छी आपको service भी देखने को मिलेगी तो अगर आपका budget 40,000 की आसपास है और आप student है या daily use करते हैं आप professional है तो आप इस laptop के ले जा सकते हैं speed में या काम में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी और हम move on करते हैं अपने next laptop की तरफ दोस्तो अगला laptop भी Lenovo का ही है Lenovo IdeaPad 320E और यह आपको 39,900 रुपीज का मिल जाएगा जिसके आपको core i5 का processor ही देखने को मिलता है 4GB किसे आपको RAM देखने को मिल drive जो एक बहुत अच्छी बात है कि इसंदर आपको 2GB का Nvidia ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है RAM आप 8GB, 12GB आप 16GB तक अराम से बढ़ा सकते हैं तो अगर आप gaming का शौक रखते हैं या फिर आप editing का शौक रखते हैं तो यह laptop आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है 15.6 है इ और HD webcam आपको देखने को मिल जाएं साथ ही आपको 5 घंटे से भी जादा का battery backup देखने को मिलता है DVD, read, write दोनों यह laptop करता है और इसे इंदर आपको बाकि सारे ports देखने को मिल जाएं इसे Bluetooth, card reader, Wi-Fi, LAN, modem वगरा तो अपने आप में एक complete laptop है और अगर आप gaming में बिलीव करते ह अगर आपको एक ऐसा laptop चाहिए जो आपका एक अच्छे कासी gaming भी आपको करके दे दे जानी कि GTA, Y, City या PUBG वगरा भी आप अराम से उसमें खेल सके या फिर जैसा मैं YouTube पर भी वीडियो बनाके edit करके यह publish कर रहा हूँ और आप देख पा रहे हैं तो ऐसा भी अगर आपको करन में दे जता हूँ और हम बात करते हैं अभी तीसरे laptop के बारे में दोस्तों तीसरा जो laptop है वो Dell Inspiron का 15 है यह 15 सीरीज होती है exactly model जो है वो मैं नीचे description में दे दूँगा तो आप click करके redirect हो जाएंगे उस website पर जहां पर भी यह मिलता है यह laptop भी आपको 39,000 की range में देखने हो मिल जो कि काफी अच्छा space है 4GB की आपको RAM देखने को मिलेगी जो again मैं आपको बोलता हूँ 8GB 12GB अपने हिसाब से आप उसको upgrade भी कर सकते हैं और 15.6 inch की आपको HD screen देखने को मिलने वाली है दोस्तों इसके अंदर भी आपको 2GB का AMD का Radeon M340 का graphic card देखने हो मिलता है जो काफी अ लापटोप भी कुछ ऐसा है कि आप gaming और rating दोनों कर सकते हैं साथ में जो normal काम हो तो इसके अंदर हो ही सकते हैं 39,000 रुपीज की range के अंदर आपको मिल जाएगा और अगर आप live streaming करना चाहते हैं gaming और अगर अगर आप लाइब स्के अंदर पॉसिबल है अच्छा webcam इसके अं 30,000 रुपे की range के अंदर आपको देखने को मिल जाता है काफी अच्छी इस पर sale चलती रहती है फिलाल करन्ट लिए 38,000 की range में है लेकि नॉर्मली आपको जब sale चल रही होती है तो 36 की आसपास पर भी देखने को मिल जाता है इसके अंदर आपको 7th generation का Core i5 processor देखने को मिल सकते हो 4GB की इसके आपको RAM देखने को मिलेगी और 1TB की आपको hard drive देखने को मिलेगी दोस्तों इसके अंदर आपको Intel का HD 620 ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा ये एक integrated graphics है तो इसको आप उस तरीक से मत देखीगा जैसे 2GB ग्राफिक का या dedicated जो ग्राफिक कार्ड होते है उतनी अच्छी performance आपको देखने को नहीं मिलती है लेकिन आपको integrated graphics है तो normal काम आपको काफी अच्छे करने को मिल जाएगे DVD read write का support आपको देखने को मिलेगा साथ ही इसके अंदर आपको Windows 10 का support देखने को मिल जाएगा मतलब प्री install Windows इसके अंदर आपको देखने को मिलती है तो इस laptop के लिए जा सकते हैं HP का brand जो है वो काफी trustful brand है आप इस पर trust कर सकते हैं और long term के लिए चलने के लिए laptop जाने जाते हैं सालों साली laptop चलते हैं तो इस laptop के लिए अगर जा सकते हैं अगर आप एक लंबे time के लिए सोचते हैं कि अभी college में admission ले रहा हूँ हो 3rd year तक भी भरोशा कर सकते हैं मैंने पिछले कई सालों तक laptop जो है यूज करें काफी सारे मैं laptop यूज करें जिन मैंने trustful देखा कि HP का laptop और Dell का laptop definitely ये brand काफी strong brand है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने ध्यान रखा है कि वो brand मैं आपके साथ share करूँ जो कि brand काफी solid है तो आपने देखा ह लिए हैं हाला कि बहुत सारे brand और भी available होते हैं हाला कि मैं यह नहीं करूँगा कि उन में से कुछ brand solid नहीं है लेकिन इन brands के आप service पर, parts पर या guarantee बिल्कुल भरोशा कर सकते हैं आपको definitely अच्छा मिलने वाला है उमीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया ह होगा और कुछ चीज़ें आपके साथ share करना चाहता हूँ वीडियो खतम करने से पहले पहली चीज़ तो यह कि अगर आप एक laptop खरीदना चाहते हैं तो कोशिश कीजिएगा जो Chromebook वगरा होती है उस पर ना जाए कि वो उनके लिए अच्छा है जो घर पे सिरफ YouTube और Netflix देख देखने को मिलेगा हाला कि gaming आप MacBook में इतना अच्छा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं वहाँ पर आपको editing का काम काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा तो budget अगर आपको ऊपर जा रहा है तो आप MacBook के लिए जा सकते हैं बाकि Windows के laptop की बात करें या Dell HP, Lenovo की बात करें तो उस वहाँ आप deform करेंड़ता है नहीं है जभूरेगा नहीं हएा है रहा है जरोट नहीं है बाद करेंड़त